एह है अजीत कौर दी आतम कथा खाना बदोष्टा पंजवा अध्याई कोगा ते समुन्दर आवाज मानप्रीत सहोता इस स्वैजीवनी दे पहले चार हिसे सुनन वास्ते उत्ते दित्ता लिंक क्लिक कर सक देओ कोगा ते समुन्दर हुन सोच दी हां तक केड़ा अजीब लगदाए ओमानाल मुलाकात एक बड़ा अजीब इत्तफाक सी ओमा यानि ओम परकाश ते मुलाकात जिस तरह वाकफियत विच बदली ते वाकफियत इश्क विच ओ होर वी अजीब सी फिर एवी सोच दी हां के शाय हार मनुखी रिष्टा इसे तरह अजीब लगदाए अदुत्ती बे नजीर पर असल विच होंदा बहुत मामूली है इसे तरह मनुखां दे दुख, सुक, गम, अनंद जिस नाल वापर देने उनु लगदाए एस पूरी जमीन ते नीले आसमान दे विचकार अजेई कटना क हवामा वगण वर गियां, कटनामा ही ने महज, सब नल वापर दिया रिंदियांने ते बढ़ाइ अजीब लगदाए सोच के के एकोई विळे, उसे पल, उसे छिन, दुनिया दे पता ने किनने हिस्सियां विच किनने ही लोग का नाल, एको विरे, एको जैयां कटनामा होनी एहो जही अलोकार गल ना किसे नल होई है ना होनी है किड़ी अजीब गल ले नहीं एह उना दिना दी गल ले जो दो मैं अखीरली वारी अपने खावन दे करों अपनी मादे कार आ गई सा उन्जता एह अठमी वार सी जो दो मैं फुटबॉल वांगू लड़क दी होई खावन दे करों मादे कार जा रही सा पर एक छिंड दे हजार में हिस्से विच एक अख पलकारे विच बिजली दी कौन द वांगू मैंनू एह अशास हो गया सी के एह हुन अखीर लिवार है जो मैं इना दहलीजां तो बाहर पैर रख रही सा इना मोहाठा दे अंदर हुन दुबारा मैं कदे कदम नहीं रखांगी गलवी कोई खास नहीं सी बस एक तिनका सी जड़ा आखरी सी ते जिसने मेरी उठ वरगी सخت कमर भी कड़का के तोड़ दिती सी उदों बारा साल हो चुके सन साड़े व्या नू व्या लफज दे नाल बाउत सारियां शेहनाईयां ते थोड़ी जां बाउती खुशी ते मुहबबत वाबस्ताए पर कई व्यामा वास्ते कोई होर लफज होना चाहिदाए सिंगापूरी क्यों एस गल दी मिनू कदे समझ नहीं आई ओ आप ता कदे सिंगापूर गई ही नहीं सन और सिंगापूर उना दी एक मासी व्याई होई सी जड़ी तेरां कुडियां जम के पिछे जए मर गई सी ते ओस मासी दी फरम वेच मेरा देवर चार साल नौकरी करके आया सी सिंगापूरों सिंगापूर दे कोठेयां बारे मेरे खावंद नू पता नहीं मेरे देवर ने दस्या सी ज़ा उना दी मासी दे खावंद ने पता नहीं ज़ाएद मासी ही कदे उना कुल चुरी होवे के मासी दा खावंद खेर, मैंनु वजा नहीं पता पर हर वार ओ सिंगापूर दी हीतम की दिन दे ते मैं सच मुझ तरह जान दी ते खामॉश हो जान दी पर ओस दिन मैं खामॉश नहीं रही मैं वी एक गोंचीख के अख्या सिंगापुरी क्यों ये थी क्यों नहीं दिल्ली विच कदे कदे तो अनू भी उत्थे जानदा सुख रहेगा ते एक जहन्नम दे सारे दर्वाजे कड़कड़ा के खुल गए ते उस बेपना शोर विच मैं दोआं बच्चियानों उंगली लाके उस कारदियां दहलीजां टपके बाहर आगई ए पहली वारी सी के मैं आप उस कारनों छोड़ देता सी नहीं ते हुंदा ए सी हमेशा के उही मैंनू मेरी माँ दे कार पेज दिन दे हुंदे सन ते फेर साल चमाई मगरों आके वापस ले जान दे हुंदे सन बीजी यानि मेरी माँ दे कार वी बिलकुल चैन नहीं सी उन्हीं दिनी ओ बहुत बिमार सन कारसंबा लणवाडा होर कोई है नहीं सी जस बीरदा व्या हो चुका सी पामे ते ओ मेडिकल इंस्टिट्यूट विच नौकरी करदा सी दिल्ली विच ही पर उनने एहो जियां जिम्मेवारियां कदी नहीं सन पुकता हिया उना लई मैं ही सा पालतू चीज अगे वी मैं ही रोज शामिया के पूरे दिन दी रोटी पका आ जान दी सा बीजी नू स्पांच करके कपड़े बदल जान दी सा होर कारदे निके मोटे काम कार जान दी सा पामे कर वापस जाके खावंद कुलो इही सुनना पैंदा सी किड़ी यार नू मिलकी आई है पर उनना बारा वर्यां विच मेरा कोई यार नहीं सी बिलकुल पक दीवरगी उपास ना नाल मशक्कत नाल मैं अपने खावंदे दिलनू जितन दी कोशिश कर दी रही नौकरी कर दी रही बच्चेया नू पाल दी रही हंगा में विचों गुजर दी रही पर उजदों वी मैंनू किसे नाल गाल कर दिया वेख लेंदे केंदे मैं उस बंदे नाल इश्क कर रही सां ओ बंदा चाहे तो भी होवे जान दर्जी चाहे मेरी नौकरी वाले मैक में दा कोई बंदा चाहे कोई लेखक चाहे मेरी किसे सहली दा खावंद चाहे किसे अख़बार दा कोई एडिटर एस गल दीवी वजा सी पर ओ तो अनू मगरों दसांगी खेर तो अनू दसरी सांगे बीजी बहुत बिमार सन फिर उनना दी हालत होर विगडी ता उननू हस्पताल दाखल करवाना पया ते फेर हस्पताल विच ही ओ गुजर गए उनना दी मौत दे सद में तो जिस वेले में जरा संबली ता लगा मैं जिवें अंदरों काफी तगडी हो रही सा एक वारी मैं जड़ा फैसला कर लिया सी के हुन खावंदे कार वापस नहीं जाना उस नाल मेरे अंदर बारा वर्यादियां कतल हुयां संबावनावा मुड के जाग रही या सन लाशा जिवें हडबडा के अखा खोल रही या सन नाले दार जीदा कार हुन मैं चला रही सा इस करके रज के रुटी खा रही सा दुद पी रही सा ते तगडी हो रही सा चेरे दी पिलत्न तुप रही सी अखांदे द्वाले अनीद्रे दे काले चकते गायब हो रही सन ते गल्लाँ दे गुलाब वापस आ रहे सन मैं जिवें मर के मुड जनम ले रही सा इस शायद मेरा चोथा जनम सी पहला जनम ता नानी दे पीर मक्की दी गली वाले का रविच होया सी दुजा बलदेव दियां बामा विच जिना ने मेरी मिटी नू पन के मुड के गुन के दुबारा मेरा बुथ कड़या सी जिसम दावी ते रूध आवी तीजा जो दुव्या होया सी ते सारे ने क्या सी एती यांदा दुजा जनम होंदाए पिछला सब पुल के मरक के नवे का रविच ते नवे लोका विच ते नवियां जमेवारिया नाल ते चोथा जो दो मैं खावन्दे कारदियां देहलीजां टपन लगयां फैसला कीता सी के हुण मुड के एसकार विच कदम नहीं रखना ते पहली वारी मैं अपने बच्चे नाल शाम नू सैर करन जान लगी पहली वारी उना दे माख्यों वर गे बच्चपन दी नश्याई मिठास नू पीन लगी पहली वारी लगा के असी तिनने एक दुझे दे कोल अपने आप विच काफी सा सानू हूर किसे दी लोड नहीं सी असी तिनने सिर्फ तिनने एक दुझे नाल राल के जिंदगी बिता सकते सा एस एहसास नाल मैं अंदरों बड़ी मजबूत हो गई मजबूत ते बलवान अपने आप विच एड़ा विश्वास पेली वारी महसूस हो रिया सी ए उना दिना दी ही गाल ले मेरे अजुकेशन डिपार्टमेंट विच एक अफसर सी मैंनू लगा मैं उनू चंगी लग दी सा जे ओ सिद्धा मेरा अफसर होंदा ता मैं कदे विओ दनाल गल नहीं सी करनी इस चंगे लगण विच्चो मैंनू किसे चकमे जहे दी बदबू ओन लग पैनी सी ते रिश्वत जही दी हवांक पर क्योंके ओदा मेरा नाल कोई सिद्धा वास्ता नहीं सी एस करके मैं ओदी गल सोनन लग पै ते हौली-हौली मैंनू विओ चंगा लगन लग पै पर सिर्फ दोस्ती दे काबल और कुझ नही ओमा ओदा दोस्त सी ते मुलाकात होई सी पाल दे कर जड़ा ओस एजुकेशन डिपार्टमेंट दे अफसर दा मामा लग दा सी यकदम एहसास होया के ओमा नू मैं बाथ चंगी लग गई सा पर ओमा दी मेरे विच यकदम पैदा होई दिलचस्पी दा बहुत देर मेरे कुल कोई जवाब नहीं सी महीन्या दे महीन्य कोई 18 वी महीन्य एए 1905 दा जमाना सी मैं ओदो इकत्तीवें वरे विच्चों गुजर रही सा ते ओमा छतालियां वरे दा सी पर लग दा बहुत वड़ा सी शायद कद काट करके शायद अटपटी चाल करके जाँ शायद बरनार्ड शावर्गे सिर करके उदे समने मेनू लगदा मैं उदे तो बहुत छोटी सा बहुत ही छोटी दुजी गल एके मेनू जापदा ओमा मेरे सोज स्वाद दे मेचदा बंदा नही बिलकुल हटवाणिया लगदा सियो मुट्टा ठुला खान पीन दा बे हद शोकीन पैसे कमोणा ही जिस दी जिन्दगी दा मकसद सी ते कदे कदे जायका बदलन ले इश्क करना उनी दिनी ओ अपनी टाइपिस्ट नाल इश्क कर रहा सी चप्पे जिड़ी कुडी पर बहुत गरीब बड़ी जेही जिसनू ओ महीने वेच दो-चार नवे सूट्स हुआ देन्दा टे डपार के मुर्गयां वाली रूट्टिक हुआ देन्दा नाल पिक्चर लाजान्दा ते डेड़ 200 दी थामे जड़ी ओनी दिनी टाइपिस्टां दी आम तंखा होया कर दी सी 400 तंखा दिन दा उन्हें जदो मेरे वेच दिल्चस्पी जाहर करने शुरू किती मैंनू लगा ओ उस टाइपिस्ट कुडी दी था होण मैंनू देन दी कोशिश कार रहा सी जवे ओ मैंनू ते उस टाइपिस्ट नू इकको पदर ते रख के तक रिया होवे ते मेरा पदर चाहे कुछ भी होवे ओस टाइपिस्ट नाल रलनो मैंनू एकदाम इनकार सी कुछ महिन्या मगरों ओस टाइपिस्ट दा व्या हो गया व्या विच ओमा ने एक कपड़े दी स्योन वाली मशीन उन्हों तोफा दित्ती ते फिर दोस्तां दी मैफल विच मैंनू ही सुनौन ली शायद क्या असी ते जिस दी बाँ भड़ी हो उस दी तोड तक खिदमत कर देया उन्हों विखो व्या करवा के जा रही सी बाँ मैं उन्हों उशा मशीन दित्ती है ते मैंनू ओदेनाल होर नफरत हुन दी ओ मिलन ली केंदा मैं केंदी मैं वेली नहीं ओ केंदा कोई गाल नहीं स्वेरे स्कूल ता जाना है न मैं बस टॉप तो स्कूल तक सिर्फ तो अडेनाल जामांगा बस फिर उन्हें क्या अपनिया कहाणियां दी किताब अंग्रेजी ते हिंदी विच क्यों नहीं चपवां दी मैं इदे बारे कदे सोचे ही नहीं सी ना ही जिंदगी ने कदे अन्नी फुर्सत दिती सी ओमा ने ए क्या ता मैं वी यदे बारे सोचन लगी नाले ओमा दी ए गाल में नू चंगी लगी उन्हें सोच दी हाँ ता लगदाए ए बड़ी खुदगर्जी सी मेरी ते ओमा शायद एस हत्यार नाल मेरा स्वय अभिमान ते अपने आप वीच मेरा परोसा ते खुददारी कतल करन्दी कोशिश कर रहा सी अपने ते मेरे विचकार एजड़ा फासला सी उसनू कटके खतम कर रहा सी अज सोच दी हां ता लगदाए ए मेरी कमीनगी ही सी जड़ी मैंनू ओदी एगल चंगी लगी ओदी टाइपिस्ट दोसो दी था में चारसो दी नौकरी पाके ओदे कोल बकॉल ओदे दोस्तां दे फस गई सी ते मैं अपनियां किताबा हिंदी ते अंग्रेजी वेच छपवाण दे लालच वेच फस रही सांशाइद पर ओदों एगल एस जाविये तो नजर नहीं आई ओदों ता एही लगगा ओ जो कहरे आए ओही साच्चे ते ओ एक एर या सी के ओ मिनू प्यार करदाए इससे करके मेरी कला नू मेरी लिख्त नू विस्थार देना चांदाए केंदा सी मेरी लिख्त विच जड़ी शक्ती है ताकत है ओ सिर्फ पंजाबी पढ़न वालयां तक ही क्यों महदूद रवे क्यों ना होर बौते लोकी मेरी कहाणियां पढ़न ते ओनू जड़न लगगा एस गल नाल में कमजोर हो रही साँ ओदे वाल लिख रही साँ ता ओ इससे भाने मेनू रोज दुपैर नू शाम नू मिलन डगदा कदे किसे पब्लिशर नाल मिलवाँदा कदे किसे नाल कदे किसे कड़ू तरजमा करवाँदा कदे किसे कड़ू ते मैंनो एक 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 इंच अपने वाल तोरदा जान्दा इस तों इलावा उन्ने होरवी बड़ी मेनत कीती मसलन पंजाबी दियां किताबां पढ़नियां शुरू कर दितियां और भी कई किताबां, ते रोज नवियां किताबां विच्चों पड़ियां नवियां गला मेंनू सुनाओदा उन्ही दिनी ओ जिलंदर विच स्कूलां दियां गाईडां चापणदा काम करदा हुंदा सी गाईडां, यानी पास होन दे सुखे, ते सस्ते फॉर्मूले ते नुस्खे इंस्टन्ट कॉफी वर गे, स्वाल जवाब मैंनू लगदा ओ इल्मनल गदारी कार रहा सी, प्रोस्टिटूशन ओ केंदा? ताई छापनावा क्योंके विकदियां ने ते मास्टर ते हेड मास्टर आप खरीदवान देने मुंडे कुडियां कुडों ये वखरी गाल ले के जदों किसे स्कूल वेच जानना कंप्लिमेंटरी कापी विच साओधा नोट राख के हेड मास्टर नू देना नडिन में फीस सदीता उन्नू साइदे पैसे समझ के रख लेंदेने सो कम सौखा हो जानदा है मगरों उजनिया किताबा हुकम देके खरीदवा देन अपने स्टूडन्स कुडों उधी कमिशनों ना दे हाथ पढ़ाई दिये ना देनदा पुल्ले ना लेंदा पुल्ले ते जे कोई विरला टामा उस नोट नू वेह के तिल मेला आपवे तम माफी मांग के ओ वापस राख लेदाए कैदा ए रा विच रोटी खादी सी ए नोट दित्ता सीटा बेवालेनू ओदे कोड़ पान नहीं सी उन्हें मोड़े आता गलती नाले इस किताब विच रख्या गया होनाए एहो जेई था में से दा स्टूरेंट्स नू पटाना पैंदा ए किताब विच चनली उन्हों पता सी मैननू ओदा एक काम पसांद नहीं सो उन्हें नाल नाल वधिया किताबां चापनियां वी शुरू कर देतियां ओदे ले एक वखरी फर्म बनाई उस विच ओदा पुत्तर जड़ा अजे पड़दा सी पार्टनर बनेया आज जदों कोई ओदे एस पबलिशिंग हाउस दी गल करदाए जा उदी चापी किसे किताब दा अखबार विच चंगा रिवियू ओंदाए ता हुन तक छोटा जा फखर हुंदाए जापदाए इदे विच किदरे ना किदरे मेरा हिस्सा वी ए मेरा योगदान फेर उदा छोटा प्रा अचानक कैंसर नाल मर गया ओमा केंदा सी उस प्रानू उन्हे आप अपनी हथी पुत्रा मगू पालया सी फेर उदा व्या किता सी आटिस्ट सी उदा ए प्रा ते आ साम विच किदरे नौकरी करदा सी टिड विच पीड होन लगी ता उन्हे ओमानू लिख्या ओमाने क्या जे ओथे डाक्टरा कोड़ो नहीं अराम आ रहा ता दिल्ली आजा ओ दिल्ली आ गया वलिंग्डन हस्पताल विच सारे चेक अप होए एक्सरे, खून, टेस्ट ते होर सब कुछ टेस्ट डाक्टरा ने द्वाईयां देके का रुपेज दिता महिने को विचे जदों हालत पौती विगड़ गई ता मुड के विलिंग्डन विच दाखल करवाया ओधों तक कैंसर पूरे टेड विच फैल चुका सी छेमे दिन उमर गया पहली वारी मैं वेख्या एड़े दमगजे वाले लम्मे चोड़े बंदे विच किस तरह त्रेडा ओधिया ने पहली वारी उमा टाहा मार मार के रो रहा सी उत्थे पाल दे का रही दुजे दिन पाल दे ही कार मैं उधे कोल बैठी उनूं तसल्ली देंदी कोशिश कार रही सां ते दोस्ती दा फर्ज अदा कार रही सां सिरफ फर्ज दी अदाएगी ही नहीं शायद एस मौत नाल मेरा अपना तरा निकल गया सी वाके ही उन्हों टारस देंदी कोशिश कार रही सा ताई ये फोन आया के उदे उसे प्रादी बीवी अपने पेके कारदे गुसल खाने वेच तेल छड़क के अग लाके सड़ गई सी ए अजे ही हॉलनाक खबर सी ओ डिगदा डिगदा बचया ते मैं जिमें बच्चिया मांगू उन्हों चोप के फढ़ लिया ए पेली वारी सी के मैं उन्हों छोया सी उधी पर जाई बात सड़ गई सी पर अजे जियोंदी सी ओ उन्हों विलिंग्डन हस्पताल ही ले गए सन असी काली नल हस्पताल जान ले ही ना उत्रे पर उसने ड्राइवर नो क्या पहलों ओ सामनी जूस वाली दुकान ते चल ओ विलाई अजे आ सी ते मेरा मान होन्नालों वी बहुता कोमल सी ओ दों के मैंनू ए जूस पीन दी गल बहुत अटपटी लगी अटपटी ही नहीं खौफणाक वी प्यानक आज वी इनने वर्या मगरों वी उधी एस गलते मेनू हली भी हरानी हुन दिये पर अजेयाई सी उम्मा बहुत ही प्रैक्टिकल केंदा सी मेरा ता जनम लगनी अजेयाई लिब्रा लिब्रा दा मतलब तकडी हर गल पूरी तोल के ना कट ना वद ठंडे दिमाग नाल सोच समझ के ते मैसा ओदे तूं बिल्कुल उल्ट अवारा जंगली हवा जिपसी दर्या तुप दा फंबा पटक दी खुश्बू सफैद खंबा दी उडारी सुपने दा बीज खैर इसे तरह डेड़ साल गुजर गया डेड़ साल मगरों उनिसोच्याठ नवंबर दा महीना बंबई बुक फेर हो रहा सी किताबां दा मेला हर शाम एक बोली दे कल्चरल प्रोग्राम दा इंतजाम कीता गया सी प्रोग्राम दा मतलब होंदा ए गिदा, पंगडा, बोलियां, टपे, नकला पंजाबी दी शाम लई नानक सिंग जीनों बलाया गया सी ते मैंनो उम्मा दा पब्लिशिंग हाउस मेले विज किताबां दा स्टॉल लगा रहा सी उम्मा आप पब्लिशिरां दे सेमिनार ले जा रहा सी जिड़ा बुक फेरदा हिस्सा सी उन्हे क्या? क्यों ना इकठे चलिये? उम्मा नाल मैं एकलियां एस तरह इन्नी दूर पराये शैर नहीं सा जाना चाओंदी इक अजीब जुनून उदे सिर्टे सवार सी उन्ही दिनी इकलियां उदे नाल होन नाल कुछ भी नतीजा हो सकदा सी चगडा, लडाई, रिष्टेयां दी तोड फोड उस कैफियत तो मैंनों डर लगदा सी मैं उम्मा नाल सौना नहीं सा चाओंदी पर उन्हों गवाना भी नहीं सा चाओंदी गौतम नाल गल कीती, उन्हें क्या? फिकर ना कर, मैं भी जा रहां, सारे एक अठे रहांगे मेले दा विशाल मैदान उम्मा दे स्टॉल विच ओ किताब भी सी जड़ी मैं हुने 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 उना वास्ते तरजमा कीती सी ख्वाजा एमद अबास दी Return of the Red Rose सिर्फ तरजमा नहीं सी ए उससे मिट्टी नू पन के गुन के दुबारा कडन वाली गल सी Transcreation सारा दिन उम्मा ते गौतम ते मैं सैर कर दे समुंदर दे कंडे बै के गपा मार दे जिते आज कल नारिमन पॉइंट दियां असमान नल चे में गुईयां कर दियां इमारता ने उथे ओदों सिर्फ मिटी दी एक कच्ची सड़क हुन दी सी जड़ी समुंदर दी वक्खी विच थोड़ी दूर तक चली गई सी पाणियां विच्चों उब्री होई उथे ही बैठे सा उस दिन ओमा ते गौतम ते मैं ते ओमा दे दो होर दोस्त समुंदर दा शोर सी लेरां दा बिल्कुल पैरां दे कोल आके ओस उब्री होई पगडंडी जही नाल टक्राणा ते मुड़ जाना ते रता कू उत्ते असी बैठे सा बस दो-चार गिठा ही उत्ते पर लेरां सानू नहीं संचो सक दिया सिर्फ उना दे टक्राण नाल जड़ी फोहार उड़ दी सी ओ हवा विच रालके साधियां गला नूचो जान दी सी गल रिटर्न अफ दे रेड रोज दी तुर पई ते फेर इंदरा गांदी दी पैसेयां दी लोड ता खेर हमेशें ही रहन दी ये पर ए तरजमा मैं सिर्फ पैसेयां ली नहीं कीता डूंगी अकीदत नल कीता है अब आस दी लिखत विच वी मैंनू अकीदत है ते इंदरा दी जात विच वी इंदरा मैंनू उसे तरह फैसिनेट कर दी है जिस तरह अमरिता प्रीतम ते हर ओ खुबसूरत ते जहीन औरत जिसनों किदरों ट्रांसफर होके औरण वाली ग्रेटनेस पसांद नहीं जो कुछ वी चाहिदा होवे उनू हासल करन दी जाच जिनानू है आम तोरते रुतबा जां शोरत जां दौलत हासल करन ले या औरतां विच ओ फैमिनिटी नहीं रिंडी जड़ी औरत पांडले ज़रूरी हुन दी है एक ग्रेस मरदामा पांडा जांदा है उन्हा विच पर ए औरत ओमा ने क्या एस औरत ने अपनी पूरी ग्रेस नू सामके रख्या होया है जो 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 इस दी उमर वद दी गई है इस ज़्यादा खुबसूरत हुन दी गई है नहीं तुसा हाथ तवे खेने इंद्रा गांदी दे हाथ ते पैर जे मेरा वास चले था I can fall in love with her hands any day इस मुरात बे ते पहुंचियां हुयां औरता नू हर कोई महबबत करन लई त्यार हुन दाए मैं क्या महबबत करन लई त्यांसी तो अनू भी त्यारा महतर्मा गौतम मुस्कराया मजाक दी गल नहीं उन्ज औरत लई उमर दा एहसास केड़ा जबरदस्त ते जालम एहसास है एकदम उधी जिंदगी नू ते सारी सोचनों कंडिशन्ट करदाए पर एहो जियां बुलंद ते शोरत याफता औरतां दी उमर भी कोई माइने नहीं रख दी इदरा गंदी नालता सोडां तो लेके असी सालां दा कोई भी मर्द आशक हों लेई त्यार हो सकदाए त्यार ता हो सकदाए पर एश्क नहीं कर सकदा क्यों? क्यों नहीं कर सकदा? इश्क लेई एक जड़ी बेखुदी दी जुरूरत हुन दी जुनों दी एक अन्ने पैशन दी उगितों आएगा उन्हों ता हरवले एही एसास रहेगा कि ओ अपने नालों बेतर औरत दी हुजूरी वेचे मेरा तक ख्याल है अजई हालत विच चंगा पड़ा बंदा इंपोर्टेंट हो जाएगा उमधा एक दोस्त कैन लगा नाली चेंप के मुस्कुराया पर हर मर्द सिर्फ अपने नालों कटिया औरत नाली इश्क कर सकदा है अपने नालों वदिया औरत नों मुहबद ही नहीं कर सकदा मैंनों हुन थोड़ा जा गुस्सा आ रहा सी नहीं कर सकदा मैं तब बड़े व्यावी इसे करके टोटदे वेखे ने क्योंकि औरत जहां ते मानसिक पदर ते मर्द नालों उचेरी सी जहां वो अपने काम विचो दे नालों बेतर सी जहां दे मापे मुण्डे दे मापे आनालों वदे रे सोखे सन होर ते होर जे बदकस्मिती नाल औरत दी तनखाई के ते मर्द नालों वद हो गई ता गड़ी उलार होके उल्लर जाएगी परे भी ते हो सकदा है के एक आदमी होर वदिया बनन ले ग्रेटर हाइट्स ते पहुंचन ले अपने नालों अजीम औरतनों महबद करदा होवे उन्हें जदों एक है के मेरे वाल तक क्या था उदियां अखाँ विच कुछ इना पिगलिया होया सी कुछ पक्ती वरगा पूजा वरगा के मेरे मन दी कोई तार हिली शायद पहली वरी कौतम ने ओमा वल ते फेर मेरे वल बड़ा डूंगा तक क्या ते होका परया पंजाबी दी शाम दी सदारत बलराज सानी ने कीती पर बलराज सानी नाल अपनी दोस्ती दी गल में तो आनू फेर कदे सुनामा गी वापस मुडी ता रात ते पॉने दो वाज चुके सन होटल दे बार ही उमी खड़े सन परिशान क्या कुछ नहीं सिर्फ मेरी बांक उटके फड़ लई मेरे अंदर सुर मंडलते एक उंगली आहिस्ता जहे कंबदी होई सर की एक सिरे तो दुज्जे सिरे तक सड़क दे पार समुंदर सी समुंदर नू लग तक आउंदी एक बनेरी ने वलया होया सी एक वलगण गुलाई विच को मुदे समुंदर दे नाल नाल दूर तक चली गई सी लेंगे दी लॉन वांगो उसे बनेरी ते असी बै गए समुंदर दी आवाज सुन दे होया समुंदर दी आवाज बहुत डूंगे ते बहुत लगातार पैशन दी आवाज सी बेहद जुनून नाल परी हुई, मधोश, ते बेहद पीड नाल कलवल, हर पैशन वांगू, काम मते वेग वांगू अगली रात असीक रेस्तरों विच रूटी खाण गए मैं कदे एहुजई वड़ी ते चकाचौन नाल परी था ते रूटी खाण नहीं सां गई मैं बहुत ही चक रही सां, पर ओ तिन सन, गौतम, ते उदा वड़ापरा, ते ओमी सो उनन दा फैसला चुपचाप मन लिया नाले ओ तिनने ता एह सोच के तुर दे सन, कि एस तरह चकाचौन करन नाल हर कुड़ी काबू की ती जा सक दिये सो उननों अपनी मेक बिलीव दी खेड़के डिन देनी चाहिए दिये, मैं सोच या इस सोच दे नाल ही शायद एह असास भी आया, कि इना तिनननलों में वक्री हाँ वक्री, ते शायद इस से लिए उनना तो बाहर अडरी नाल हुंदयां भी वक्र अज बिल्कुल याद नहीं के ओस रेस्तुरादा की ना सी खेर, सबने ड्रेंक मंगवाए ओधों जे बंबई विचारी मुरारजी डिसाइदे टाय नहीं सी चड़ी मेरे ले निम्बू पानी, यानी शिकंजवी आर्केस्ट्रा ते कोई बड़ी मद्दम तोन वज रही सी पहलो मेनू लगगा ओओ कोई उदासी दी तोन सी पर जदों आले दुआले दे पमर विच मैं अपने आपनू चोब के फढ़ लिया हवा विच कागस दे टुकडे वंगू उडण दा एहसास जिस वेले खतम होया ते कुरसी गर्दे शचड के मेरे पैरा हेट स्थिर हो गई मेनू लगगा ओओ उदासी दी नहीं सगों आहिस्ता आहिस्ता चड़ दे नशे दी तोन सी तांग दी जुस्त जुदी जो तुम पूरी रात समने होवे ते महभूब दे किदरे जान दा जां सौन दा खत्रा ना होवे होठा दा पैरा तो उता आहिस्ता आहिस्ता तुर्दा सफर थोड़ी तेर मगरों उस सारे विशाल रेस्तुरादियां बतियां मद्दम हो गई यां ते सिर्फ और्केस्ट्रा उत्ते ते और्केस्ट्रा दे निडे फ्लोर ते तेज रोशनी इकठी हो गई खंब समेट के एक कुड़ी ने फ्लोर ते आके नचना शुरू कर देता सितारयां जड़या स्या लिबास अदब चदा जड़ा उदे उनमादक नाच नाल कबराईयां चड़ियां दे खंबावंगू उडदा सी ते फेर उएक एक करके अपने कपड़े लौन लगी मेरे द्वाले फैले चेरे वी आहिस्ता आहिस्ता बे नकाब हो रहे सन सारी शायस्तगी दे ते कल्चर दे ते तहजीब दे मुखोटे उना चेरे आतों आहिस्ता आहिस्ता सरक रहे सन तो निकल रहे सन पसीने नाल नहाए, पिचपिचे, लिजलिजे, गुनने आटे नाल हुने हुने बनाए चेरे, नंगे, काम, वेग, नाल, उत्तेजित, वॉराए, पुखे. मैं नू सिर्फ आहिस्ता आहिस्ता नंगे हुंदे उन्हा दे दंद नजर आ रहे सन मैं नू लगा मैं नू उल्टी आ जावेगी मैं ओमा दा हाथ फढ़ के तरला किता प्लीज, I can't stand it पता नहीं मेरा चेरा पीला हो गया होवेगा जा सफैद, जा स्या वो तिन्ने मेरे वल तक के कबरा आ गए चलो चल देया ते उन्हा ने बिल मंगवाण ली कैदता ओमा मैं नू लेके बार वलत उर्पया उस होटल दे पिछवाड़े छोटियां छोटियां गलियां सन हनेरियां सिर्फ कुछ दर्वाजयां द्वाड़े रोशनी दा चड़का सी ये चीनी रेस्तुरा ने चीनी रोटी खाईए ओमा ने मैंनू पुछया चोटे-चोटे रेस्तुरा वेख के मैं तसली नल क्या? ठीक है मद्दम रोशनियां, नीवे मेज, निकियां-निकियां कुरसियां एर कंडिशन होन दे बावजूद कम्रे दी हवाविच चीनी खाने दी तिखी हवांक पुकाने वंगों परी होई सी मैनू तचीनी डिशां दे ना भी नहीं सन आउं दे और्डर उमा ने ते गौतम ने ही दिता और्डर देन मगरों मेज दे दुआले ते मेज दे उत्ते वी एक अच्चवी परी खामोशी छा गई I'm sorry, तो अड़ी शां उजाड के रख दिती मैं मैनू वाकई उना तिना नलहम दर्दी सी ते अपने गुना दा एहसास नई, नई, शाम किस तरह उजड सक दिये जद तक तू सड़ना आ ले गौतम ने क्या बिल्कुल, ओमा मुस्कुराए नई, शायद ये एस करके होया के मैं एहोजया महाल अगे कदे विख्या ही नहीं सी फिर क्यो हया? ओमी, जिमें किसे बच्चे नो वरचा रहा सी असल विच शायद है मेरी बैक्ग्राउंड दा कसू हूरे मिडल क्लास बैक्ग्राउंड पर इस सारे मिडल क्लास दे सिर्थे चाल देने बहुत उतां जड़ी एक क्लास एक छोटी जई उतां अपने अपने कोने तलाश कर लें दिये एक्स्क्लूसिफ जए क्लब वड़े होटलां दे सारे साल ले बुक किते स्वीट स्विमिंग फूल गौतम बड़ी गंबीरता नाल अपनी पारी गौरी अवाज विच आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा सी अपने खास तरन्नमी स्टाइल विच हर फिक्रे विच बहुत सारे कौम में ते डैश लगा के असल विच मिडल क्लास आप जिस महौल विच रिंदी ए उस विच बे हद को टने छोटे कार नंगियां दिवारा खुपसूर्ती तो सखने को ने एक खुले रेस्तरा चमक दियां रोश्नियां रंगीन शेड पेंटिंगा नाल कजियां दिवारा उननों कल्चड होन दा हैसास दिन दियाने ते सकून ते बोरियत नालों ते रोजाना जिंदगी दी चिक चिक नालों वक्रा एक महौल गौतम दे परा ने अपनी सिगरिट दी स्वार आखदानी विच चाड़ी ते मिडल क्लास विच विच्चों इस सारी दुनिया दे रेवलुशन पैदा होए ने माक्स केंदा ए इतिहास दा पैया को मदा ए उतली यानी सरमाइदार जमात मुलक दी सारी दौलत समेट दी चली जने दीए मिडल क्लास गायब होंदी चली जने दीए ते हेटली कुछली होई जमात रोविच उठकडोन दीए पर कोई पुछे के एस रो नू रस्ता कौन वखांदाए कौन दास्दायो ना नू के तुसे कुछले होए हो एस करके गुसे होना लाजमी है तो अडिले के तो अडिनल बेनसाफ ही हो रही है एस करके रो नौ पाख के अपने मुड्यां ते पई पंजाली परा वगा मारो ए रस्ता दस्तन वाला दिमाग ए फिलासफी ए सोचन ते महसूस करन वाला आदमी हमेशा मिडल क्लास विचों पैदा होंदाए इससे मिडल क्लास विच दुनिया दा सब तो खुबसूरत साहित ते अजीम कला रचन वाले लोग पैदा होंदेने रोशन दिमाग, इन्वेंटर्स, नमे रा अलब्बन वाले यानि मिडल क्लास जिन्दा बाद उमा ने हसके क्या हुन चीनी रोटी भी सुआद लग रही सी रेस्टरावी कमाल दा सुखामा ते खुशनमा लग रही सी शाम बेहद खुबसूरत चाप रही सी उस दिन तो बड़ी सुखामी सी असी वर्सोवा बीच दी रेत ते बैठे गपा मार रही सा गौतम ते मैं ते ओमा ते ओमा दा एक बंबईया दोस्त गौतम ने क्या बाउजी याद है जदो पिछली वारी बंबईया ऐसा ओमा जिस तरह चेंप के निका जया मुस्कुराया मैंनू लगा जरूर कोई चटपटी गाल ले मैं जोर लाके पुछ्या पर दो मर्द चड़े एक औरत दे संब ने अपने चमक दे खंब ते कलगियां विखा के मुर्गयां वांगू ठुमक रहे सन कित्थे का बूओं दे सन फैर अखीर उना कुडों मैं उगलवा ही लिया के पिछली वारी ओ रंडियां दे कोठे ते गए सन रंडियां हर थां ते एक कोजी यही हुंदियां ने एक कोई पेशा पर अजीब गल ले के हर शेर दे कोठें दा अपना ही जायका हुंदाए अपनी ही तहजीब अपना वखरा अंदाज हर थां दी रंडि दी वखरी ठुमके वखरा नखरा वखरा रंग बंबईया दोस्त ने क्या हीरा मंडी आदे क्या बात है जी हीरा मंडी दी गौन वालियां विच सुर ताल दी ओ समझ के वड़े तो वड़े गवईये कुलों भी पाणी पर वालें नच्चन वालियां विच आखरां दी कलाकारी रसी होई, पुखता वर्यां दे रियाज नल सिखी होई ते पूरे हुसन ते नजाकतनाल पेश कीती होई सिरफ जिसंदी ही ते गल नहीं न होंदी कला ते रूदी वी बात होंदी ये जी अज भी कई आला तरीन गौन वालियां हीरा मंडी दे ते लखनवू दे कोठियां दी पैदावार ने पर बंबई दी प्रोस्टिटीूट दी हूर गाल ले टेक्सी वंगू तेज हिंदोस्तान दे हर कोने विचों कुडियां इथे कठियां होंदीयांने हर तरह दा माल मिलदाए और सब कुछ बेहद काली विच हुनदाए नीरस, फोका, बेजायका जिवे माँ दी दाल विच लून काट होवे ते मिर्चा होनी न मैंनो क्यों ने लजाके वखांदे तुसी दो-चार कोठे मैं रेत नो उंगला विचों के एरदयां क्या तु कोठे वेखने ने? और ता नहीं जा सकतियां कोठे ते क्यों नहीं जा सकतियां? बस योना कोठे दा दस्तूरे जो गल नहीं हो सकदी ओदे सामने खड़ो के मैंनो बेहद जिद आउण दीये क्यों नहीं हो सकदी? बच्चयां वर्गी बे सिर पैर दी जिद ते जिद विच मेनू एहुजियां मुश्कलां दे अजीब हाल सुझ देने मैं क्या? कोई पुछे था तुसी कह देना एवी एही कम करना चाओं दिये इस करके अपने लिए कोई चंगाजा कोठा लाब रही है ते असी नाल कणक चट रहे हैं? ओमा हस्या तुसी? तुसी दलाल? गौतम हैरान मेरे मूँवाल वेखन लगा बंबया दोस्त चेंप के समुंदर दियां लेरां गिनन लगा ओमा कैन लगा? बस फेर हो थो किसे ने वापस नहीं आउन देना अच्छा एंज करो तुसी क्याना एक ता मिल गई है पर असी तिन ना सो दो होर लब रहे हैं पर शकल तो नहीं वेख लण गे हो हर कोठे ते जान तो पहलो दलाला नाल दो चार होना पेंदाए ते उना दिया नजरा सर्जिकल चाकू वांग तेज हुंदियाने तुसी फिकर ना करो मैं अपनी लिपस्टिक गल्ला होते वे मल लेननी या गाड़ी गाड़ी सुई सुर्खी होटा होते होर गूडी कर लेननी या ते रता पर्स चुलाँदी होई ठुमका देके तुरांगी एंज मैं अज तक तकियां सारियां फिल्मा दियां सारियां बाईयां दी चाल दी नकल कर देयां दो कदम तुर्खे वखाए ठीक है चलो उन तक सारे इस खेड विच शामल हो चुके सन पर कोठ्यां दे पते कितो लपण गे मैं फिकर नाल पुछ्या उदी कोई फिकर वाली गाल नहीं इते हार टेक्सी वाला कोठ्यां दी तुर्दी फिर्दी डिरेक्टरी ए एंसाइक्लोपीडिया बंबई आना एक टेक्सी ललन ने या हार था ते उन्हों आखी जावांगे इते कोई पसांद नहीं आई ओर किदरे ले चल इस तरह बेशा के थे आठ दिन को मदे रवो उस सारी रात असी बंबई दे कोठ्यां ते को मदे रए हनेरियां पौडियां वाले ते मदम रोश्नी वाले कमरे चम चम बतियां वाले मुकले बंगले पीडियां, सौडियां, अनेरियां, गलियां नियोन लाइट्स नाल चाननाईयां सडका मरियल मुझसे तरक्के रद्धी कागज वंगु मरोडे होए चेरे कूडे दे टेर विच सुटे कचरे वरगे चेरे उदास ते बेरंग जेहे मुस्कुराँ दे, परे होए, लिश्क दे चेरे गौन दे माहर चेरे, ते शेर सुनौन वाले चेरे वो चेरे जिननुना हिंदियां दी सी नांग रेजी अजनबियत दा गुंगापन लपेड के उखडे पलस्तर वालियां बदरंग कंदा वरगे चेरे अजन्ता दे इलोरा वरगे चेरे, केलंडराँ दी सीता दे रादा वरगे चेरे, बेशुमार चेरे स्वेर सार असी वापस होटल मुड आए मान विच अन्ता दी उदासी सी, अजीब बोजलपन, सराने ते सिर रखतें ही मैं पुबा मार के रोपई अगले दिन समुंदर कंडे ओमा मिरा हत फढ़के आहिस्ता आहिस्ता पलोस दे रहे, कोट दे रहे रंडियां दे कोठे में अग्गे वी वेखे सन, कई वारी हिंदोस्तान विची नहीं, योरोप विच, इंगलेंड विच, अमरीका विच वी जपान ते सिंगापुर ते हॉंग कॉंग विच वी, हमेशा मजाग समझ के दो कडियां दा जी पर चावा पर कल तेरे नाल जदो मैं गया, बहुत सारी उदासी मेरे अंदर पर गई जी में कोठे आते नहीं, पुराने मकबरियां विच को म्रिया हो मा राती भी सोचदा रहां, क्यों? समझ नहीं आई शायद इही यो मुकाम सी जदो पहली वरी उमा दे जजबे नू मैं गंबीर तानाल लिया जदो कोई चीज ओदे जिसम विच तुरके मेरे पिंडे विच मेरे खून विच आके राल गई उथे, समुंदर कंडे दिन दे आखरी मदम उजाले विच शाम दे पेले पिगल दे परचामे विच अग दी एक लपट, एक शोला बरफा नाल सौं के आई हवा स्याल दी तुप जंगलां दी सरसराहट ते दैशत जंगली हवावां दी पगलाई आवारा खुश्बू ते हूक स्याल दियां ठरियां रातां विच चीड दियां लकडा नाल बाली अग समुंदरां दी लूनी महक मी तों पेलों दी हवा दी खुनक खुश्बू सहरा दी तरकाल मी दे त्रौंके मगरों तरती विच्चों उठन वाली हवाड जिवें प्यार हेठां पेजिके कोई सुत उनिंदी तीमी महभूब दी सेज तों उठी होवे लव दे कतरे अपने कग्रियां दे केर लहरों दे लोना लिशकों दे गुलाईयां विच फैल दे ते सिमट दे चोल खान दे ठुमक के तुर्पई सारे पिंडे विच अपने ही जिसम दा एहसास बडे साला मगरों जिवें परदेसों वापस आ गया एक लंबी जलावत नी पोग के मैं अपने जिसम दे कोगे नाल अपने कान जोड के समुद्रा दा शोर सुन रही सां एसी अजीत को और दी आतम कथा खाना बदोश्दा पंजवा अध्याए कोगा ते समुदर आवाज मन प्रीट सो होता एस आतम कथा दे बाकी हिस्से अते अजीहा होर साहित सुनन वास्ते एस चैनल नो सब्सक्राइब कार लेना लाइक, कॉमेंट अते शेर जरूर करना